दोस्तों, आज की डेट में भी आपके पुराने crt tv, जिसे डब्बा टीवी कहा जाता था, वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं। और इसी से रिलेटेड मेरे पास एक सवाल भी आता रहता है, वो होता है कि सर हमें ये बताइए प्लीज़ कि हम अगर dishtv का कनेक्शन लेना चाहते हैं या फिर tata play का कनेक्शन लेना चाहते हैं तो क्या हम इन crt tv का इस्तेमाल कर सकते हैं या उस पर ये वर्क करेगा। तो दोस्तों, अगर आपका भी यही सवाल है तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं Decode manish. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्या हम इन crt tv के ऊपर अपना नया dishtv कनेक्शन या फिर tata play का नया कनेक्शन या फिर मैं बात करूँ कि इसका जो सेटअप बॉक्स होता है वो इसके साथ कनेक्ट होता है या नहीं होता है, इसके बारे में तो मैं आपको आगे बताऊंगा। बट उससे पहले आपको अपने टीवी के अंदर ये जो चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ आपको, वो आपको पहले चेक करना है। उसके बेसिस के ऊपर ही आपको पता चलेगा कि आपका जो dishtv कनेक्शन है या tatasky प्ले का कनेक्शन आप लेना चाह रहे हैं वो इस पर काम करेगा या नहीं करेगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ चीज़ों का अपने टीवी के अंदर चेक करना पड़ेगा सबसे पहले, उसके बाद ही आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, वो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले अगर आपके पास अपना पुराना टीवी है या डब्बा टीवी है तो उसके अंदर आपको ये देखना है कि आपके टीवी के अंदर वीडियो जैक्स यानी कि आरसी वीडियो जैक्स या आरसी वीडियो जैक्स भी उसके अंदर अवेलेबल हैं कि नहीं है। अगर ये तीन पॉइंट्स आपके टीवी के अंदर अवेलेबल्स है, कुछ इस तरीके से, जैसे मैंने यहाँ इमेज में दे रखा है, कुछ इस तरीके से अगर आपके टीवी के अंदर ये पोर्ट्स दिए हुए हैं, ये जैक्स दिए हुए हैं, तो आप इजीली अपना dishtv और कहें या tata play का कनेक्शन कहें या उसका सेटअप बॉक्स कहें, आप इसके अंदर कनेक्ट कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पर आज की डेट में काफ़ी पुराने ऐसे टीवी हैं जिनके अंदर ये पोर्ट्स अवेलेबल होंगे, बट उसका जो रेजोल्यूशन होगा वो कम होगा। कि जैसे कि अगर मैं बात करूं कि आज की डेट में हाई डेफिनेशन के ग्राफिक्स पे काम चलता है, मतलब जितने भी टीवी आ रहे हैं, इवन जितने भी चैनल्स की जो ग्राफिक्स रेजोल्यूशन हो रही हैं वो भी बढ़ गई हैं। अब ज़्यादा बेटर क्वालिटी के साथ आपकी पिक्चर क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। बट जो पुराने टीवी थे वो आज की डेट में भी मतलब वही six forty into four eighty के पिक्सल्स पे काम करते हैं, और उससे भी नीचे जो पुराने, जो उससे भी पुराने अगर कोई यूज़ कर रहा है तो उस पर भी वो उससे भी कम रेजोल्यूशन पे चला जाता है उसमें। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें चेक करनी पड़ेगी कि ये आपका जो टीवी है ये इस रेजोल्यूशन पे काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अब यहाँ पर रेजोल्यूशन की बात आ रही है तो मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि अगर आपका टीवी सदियों पुराना है, मतलब 20-25 साल पुराना है, और अगर आप उसको आज भी इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, और उसकी रेजोल्यूशन आप एक बार चेक कर लीजिए अपने टीवी के ऊपर या टीवी की स्क्रीन के ऊपर, या गूगल पे अपने टीवी को सर्च कर लीजिए, उसकी स्पेसिफिकेशन चेक कर लीजिए कि वो उसकी जो रेजोल्यूशन है वो कितनी दे रहा है। अगर वो six forty into four eighty के पिक्सल से ज़्यादा दे रहा है तो आपका जो भी सेट टॉप बॉक्स आप यूज़ करना चाह रहे हैं dishtv का या फिर tata play का, तो आप इसीलिए उसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। बट अगर उससे कम दे आ रहा है तो आप उसको अवॉइड करें अपने टीवी को, और आप नया टीवी खरीद के ही आप उसके अंदर उसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप उस पुराने टीवी के अंदर वो पोर्ट भी दिए हुए हैं बट उसका जो ग्राफिक रेजोल्यूशन है वो कम है, तो भी आपका वो टीवी वहाँ पे काम नहीं करेगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है।
ठीक है। तो ये जो पॉइंट्स हैं ये आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको रेजोल्यूशन चेक करना है और दूसरा उसके अंदर वो आरसी पोर्ट्स चेक करने हैं कि अगर वो जैक्स अगर अवेलेबल है तो आप इजीली अपने चाहे आप tata play का कनेक्शन लें चाहे आप dishtv का कनेक्शन लें, वो इजीली आपका वो उसमें काम करेगा। बस आपको रेजोल्यूशन की जो क्वेरी है वो आप अपने गूगल अपने टीवी का जो मॉडल नंबर है उसके अंदर अपने गूगल पे सर्च कर लें या उसकी कोई पुरानी मैनुअल पड़ी हो तो उसके अंदर ज़रूर चेक कर लें कि आपके टीवी का जो रेजोल्यूशन है वो उसके अंदर अवेलेबल है या नहीं है। अब जो लोग इसकी नॉलेज रखते हैं तो वो लोग समझ चुके होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बस मैं सिंपल भाषा में आपको ये इसीलिए कह रहा हूँ कि आप एक बार उसका रेजोल्यूशन चेक कर लें। उस, अगर उसकी रेजोल्यूशन six fourteen to four eighty है तो आप इजीली अपना set top box उसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि हम कौन से set top box इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए dishtv के अंदर ऐसा है कि आपके जो dishtv का set top box है, जो पुराने set top box आते थे उसके अंदर आपका आरसी पोर्ट्स होता था, बट आज की डेट में उसके अंदर सिर्फ HDMI port ही है। अगर आपके पास आपके टीवी के अंदर सिर्फ आरसी पोर्ट्स हैं और उसके अंदर HDMI port नहीं है तो आप वहाँ पे RCA to HDMI port का इस्तेमाल या फिर कनेक्टर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप उस पर उसको क्लिक करके उस वायर को वहाँ से परचेज़ करके आप उस टीवी को कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपके टीवी के अंदर HDMI port नहीं है तो। मैं बात कर रहा हूँ dishtv के अंदर, क्योंकि dishtv के अंदर जो अब set top box आते हैं उसके अंदर वो आरसी पोर्ट्स नहीं होते हैं या कहूँ आरसी जैक्स नहीं होते हैं, तो वहाँ पर आपके टीवी में वो लगाने में प्रॉब्लम आएगी, इसलिए आपको एक कनेक्टर बाय करना पड़ेगा तभी जाकर आप उसे यूज़ कर रहे हैं। अगर मैं बात करूँ tata play की या फिर tatasky की, जैसे आप जानते हैं, तो वहाँ पर ऐसी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। उसके अंदर आपको वहाँ पे जैक्स भी, HDMI का पोर्ट भी दिया जाता है और आरसी पोर्ट्स भी दिए जाते हैं। आप इजीली आप अपने crt tv के अंदर उसे कनेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पर आपको अलग से कोई केबल मतलब कनेक्टर बाय करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपके सवाल के जवाब आपको मिल चुके होंगे। तो चलिए दोस्तों आज की video में इतना ही। अगर video पसंद आई है तो video को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।